जैसा कि हमने लास्ट लेक्चर में कवर कर लिया था कि कैसे हमने एडिट व्यू को डायनेमिक क्रिएट किया था। जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पर जैसे ही मैंने फर्स्ट वाले पर क्लिक किया था एंड then जैसे ही मैं सेकंड वाले पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर इस करेक्ट की जो वैल्यू है मतलब ऑटो सिलेक्टेड हो जाता है एंड then हम यहाँ पर इजीली रिमूव भी कर सकते हैं एंड then add new कर सकते हैं। पर यहाँ पर हमारा जो टास्क रह जाता था वो हम इस लेक्चर में कवर करने के लिए पेंडिंग था, ठीक है। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, जैसे लाइक मैं यहाँ पर रिमूव पर क्लिक कर रहा हूँ, जो कि मेरे ऑलरेडी यहाँ पर देख पा रहे हो आंसर्स थे, तो यहाँ पर अभी ये रिमूव नहीं हुए हैं। लाइक मैं जैसे यहाँ पर एडिट पर क्लिक करता हूँ तो ये ऑलरेडी यहाँ पर एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है। तो हमें क्या करना है, इन आंसर्स को रिमूव करवाना, जैसे इस पर क्लिक हो एंड then हमें यहाँ पर अपडेट भी कराना है। हमारे यहाँ पर ऐड न्यू भी हो सकते हैं आंसर्स, ठीक है, या हम ओल्ड वालों को हटा भी सकते हैं या ओल्ड वालों को सिर्फ अपडेट भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हमें यहाँ पर वर्किंग करनी है। तो चलिए मैं स्टार्ट कर लेता हूँ, अपने व्यू के अंदर चलते हैं। सबसे पहले हम रिसोर्सेज के अंदर व्यूज एंड then admin के अंदर हमारा क्वेश्चन एंड आंसर डैशबोर्ड था, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, आपको क्या करना है, सबसे पहले ये जो आपका बटन है ना, ये रिमूव वाला बटन, इसको थोड़ा एक क्लास दे दीजिए जिससे कि हम एक एजेक्स इस पर ट्रिगर करवाने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अभी हम देखते हैं कि कहाँ पर हमारा ये जो है डायनेमिक क्रिएट हो रहा था। तो यहाँ पर लास्ट में चलते हैं, तो आंसर बटन, ठीक है, एडिट आंसर, ठीक है। जैसा कि आप देख पा रहे हो यहाँ पर ऐड एडिट आंसर, ठीक है, तो बेसिकली ऐड का था और यहाँ पर देख पा रहे हो एडिट बटन। जब हम एडिट बटन पर क्लिक करते हैं तो ये एजेक्स के द्वारा आंसर लेकर के आता है आपका डायनेमिक, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करने वाले हैं, थोड़ा मैं इसे हाइड कर लेता हूँ इधर से। देखिए यहाँ पर आपको एक ऑलरेडी क्लास तो इस पर है ये रिमूव बटन पर, इसको नहीं हमें यूज करना। हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक और क्लास यूज करेंगे जिसका नेम होगा रिमूव आंसर, ठीक है। एंड then हमें यहाँ पर एक डेटा आईडी प्रोवाइड करनी होगी, क्योंकि मैं चाहूंगा कि उस आंसर आईडी के बेस पर हम डेटा को डिलीट करवा पाए, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, डेटा आईडी पास कर रहा हूँ, ठीक है। टिल्डा का मैंने यूज किया तो आंसर आईडी आ रही है हमारी यहाँ पर, ठीक है। तो मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ एंड then मैं यहाँ पर क्या करूँगा, इसमें डेटा आईडी में पास कर दूंगा, ठीक है। बटन अब हमारा डेटा आईडी ले रहा है, ठीक है। अब जैसे ही इस बटन पर क्लिक होगा तो हमारे इस क्लास का यूज करना है और हमें एक एजेक्स हिट करानी है जो कि क्या करेगी, बेसिकली हमारे आंसर्स को डिलीट करने वाली है, ठीक है। तो हम रिमूव आंसर का जो कोड है वो यहाँ पर करेंगे। तो मैंने यहाँ पर कमेंट लिख दिया रिमूव आंसर्स, ठीक है। एंड then यहाँ पर हम क्या करेंगे, डॉलर, जब बटन पर क्लिक होगा dollar dot answer remove answer dot click and then हम एक फंक्शन ट्रिगर करवाएंगे। पर देखिए अभी ये जो है चलेगा नहीं, ये इसलिए नहीं चलेगा, लाइक मैं यहाँ पर अगर चला के दिखाता हूँ तो ये क्यों नहीं चलेगा वो भी अभी आपको पता चल जाएगा। देखिए जैसे मैं एडिट पर क्लिक करता हूँ तो ये आपको बटन दिख रहा है ना, ये डायनेमिक क्रिएट हो रहा है। तो अभी देख पा रहे हो मैं इन पर क्लिक कर रहा हूँ पर अलर्ट नहीं चल रहा है। क्यों नहीं चल रहा है, क्योंकि ये डायनेमिक क्रिएट करवाएं तो हमें इनके लिए डॉक्यूमेंट का यूज करना होगा, ठीक है। तो हम यहाँ से थोड़ा इसको कट कर लेते हैं और मैं यहाँ पर लिख दूंगा डॉक्यूमेंट dot on and then मैं यहाँ पर क्या करूँगा, सबसे पहले तो मैं अपना यहाँ पर ये बेसिकली तीन पैरामीटर्स ले रहा हूँ, तीन, ठीक है, तीन आर्गुमेंट्स, ठीक है। यहाँ पर सबसे पहले तो आपका क्लिक इवेंट एंड then यहाँ पर आपके किस पर क्लिक हो रहा है, डॉट रिमूव आंसर पर, एंड then ये क्लिक को हम हटा देंगे और कॉमा लगा करके हमारा फंक्शन इसमें पास होने वाला है, ठीक है। तो ये आपने आर्ग्यूमेंट्स पास कर दिए दो, एक बेसिकली आपका इवेंट होता है, एक जिस पर हम ट्रिगर करवा रहे हैं, and then next one is आपका मेथड, ठीक है। तो अभी जो है आपका ये अलर्ट चल जाएगा, ठीक है। तो अभी जो है प्रॉपर वर्किंग में चलेगा, देख सकते हो अलर्ट आपका चल रहा है और आपके आंसर भी रिमूव हो रहे हैं, ठीक है। पर अभी रिमूव परफेक्ट नहीं हो रहा है, अभी हमें डेटाबेस से रिमूव करना होगा, ठीक है। तो उससे पहले हमें यहाँ पर क्या करना होगा, सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, आईडी निकाल लेते हैं, जो इस बटन पर आईडी आ रही है, तो हमने बोला $this and then जिसके पास एट्रीब्यूट है और डेटा आईडी नाम का जिसमें एट्रीब्यूट है उसके पास से हमने क्या किया, आंसर की आईडी निकाल ली। लाइक मैंने यहाँ पर इसके नेम जो रख लिया आंसर आईडी, ठीक है। अब मैं यहाँ पर एजेक्स को हिट कराने वाला हूँ, तो मैंने यहाँ पे लिखा $.ajax and then यहाँ पर हम एज एन ऑब्जेक्ट यहाँ पर अपना पास करने वाले यूआरएल, ठीक है। अभी यूआरएल हमने क्रिएट नहीं किया है तो अभी हम क्रिएट करेंगे और टाइप हम इसका रख लेते हैं, टाइप हम इसका रखेंगे गेट, क्योंकि मैं इसे गेट रिक्वेस्ट बनाऊंगा एंड then data हम यहाँ से पास करेंगे। तो मैं यहाँ पे ID and then colon answer ID मैं यहाँ से जो है पास कर दूंगा, ठीक है। तो ये वाली जो आंसर आईडी है वो मैं यहाँ पर पास कर दूंगा, जो कि क्या करेगा उस बेस पर क्या करेगा, आंसर को डिलीट कर देगा, ठीक है। एंड then हम यहाँ पर सक्सेस का यूज कर लेते हैं, सक्सेस कॉलन फंक्शन। हालांकि अगर नहीं करोगे तो कोई भी टेंशन वाली बात नहीं होगी। और यहाँ पर हम कर लेते हैं डेटा, ठीक है। एंड then यहाँ पर आपकी जो भी रिक्वेस्ट होगी लाइक कंसोल वगैरह करा सकते हो, ठीक है। वैसे तो हमें ये करा लेना चाहिए कि यहाँ पर डेटा डॉट सक्सेस है इक्वल इक्वल ट्रू, तो हम यहाँ पर कुछ नहीं करेंगे, बेसिकली कंसोल करा करके चेक कर सकते हो कि क्या आपका मैसेज आया, ठीक है। तो data.msg नाम का हम की वहाँ से भेज देंगे, ठीक है। तो मैं अभी ये फ्रंट एंड वाली फाइल से कंप्लीट कर रहा हूँ। एल्स में हो सके तो आप यहाँ पर अलर्ट करा सकते हो, अलर्ट data.msg, like कोई अंदर मैसेज आता है तो, ठीक है। अब देखिए सबसे पहले तो हमें राउटिंग क्रिएट करनी है इसके लिए, तो राउट्स में चले जाते हैं, routes web.php and then same as it is मैं यहाँ पर अपने कंट्रोलर को भी ओपन करूँगा, पर फिलहाल में हम एक राउट क्रिएट कर लेते हैं, ठीक है। तो ये जो हम गेट है उसको हम यूज़ कर लेते हैं, लाइक ये जो क्वेश्चन एंड आंसर डिटेल्स है इसी को मैं कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ, ठीक है। अब मैं इसका थोड़ा नेम चेंज कर लेता हूँ, लाइक मैं किस तरीके से करूँगा, मैं इसका कर देता हूँ डिलीट, राउटिंग में कर रहा हूँ डिलीट आंसर, ठीक है। डिलीट आंसर कर दिया बेसिकली मैंने, ठीक है। एंड then मैं यहाँ पर लिख देता हूँ डिलीट आंसर, ठीक है।
और यहाँ पर भी मैं इसका नेम दे देता हूँ डिलीट आंसर। अब देखिए ये तो मैंने क्रिएट कर दिया, फिलहाल में अब मेरे को चलना है कंट्रोलर के पास, क्योंकि वहीं पर अब हमारा काम होने वाला है, ठीक है। इसका controllers, admin controller, sorry admin controller के अंदर आ चुका हूँ मैं। अभी यहाँ पर मेरे को करना है क्या है, सबसे पहले तो देखिए यहाँ पर आऊँगा और यहाँ पर नीचे आऊँगा और मैं यहाँ पर एक मेथड क्रिएट करने वाला हूँ, public function and then delete answer, जो कि बेसिकली रिक्वेस्ट ले रहा होगा, क्योंकि वहाँ से हमें डॉलर रिक्वेस्ट, हमें एक आंसर आईडी चाहिए होगी। तो मैं क्या करूँगा, answer colon colon where and then मैं यहाँ पर बोलूँगा आईडी। देख सकते हैं कि मैं यहाँ पर आंसर्स में जाता हूँ, ये हमें आईडी के बेस पर डिलीट करना है, ठीक है, डेटा। और मैंने बोला डॉलर रिक्वेस्ट के पास से जो आपके पास से आईडी आ रही है उसको क्या करो, डायरेक्ट डिलीट कर दो, ठीक है। और यहाँ से हम क्या करेंगे, रिटर्न रेस्पॉन्स कर देंगे, ठीक है। और मैं यहाँ से क्या करता हूँ, सक्सेस दे देता हूँ, success equal to true true and then यहाँ पर हम क्या करेंगे, मैसेज प्रोवाइड कर देते हैं, आंसर डिलीटेड सक्सेसफुली, ठीक है। बस इतना काम आपको करना था। अभी एक बार हम क्या करेंगे, थोड़ा ऑप्टिमाइज करेंगे सेव करके, पर उससे पहले मैं थोड़ा राउट नेम पास कर देता हूँ, डिलीट आंसर, ठीक है। तो डिलीट आंसर मैंने यहाँ पर जो है इस तरीके से पास करूँगा और राउट एंड then यहाँ पर हमने लगाया और ये हमने पास कर दिया, ठीक है। अभी जो है आपका परफेक्ट वर्किंग करेगा। लाइक मैं यहाँ पर ऑप्टिमाइज करता हूँ अगेन एंड then सर्व करूँगा। तो सर्व किया मैंने यहाँ पर, तो अभी लाइक देख सकते हो यहाँ पर मैं ब्राउज करके भी दिखा देता हूँ। अभी जो है यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है क्वेश्चन आईडी 2 के आपके 3 आंसर्स हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देख पा रहे हो क्वेश्चन आईडी जो आपके 2 हैं, यहाँ पर दूसरी के बारे में बात करूंगा। तो लाइक मैं यहाँ पर आप पहले के भी बारे में बात कर सकते हो। लाइक मैं चाहता हूँ कि मैं इस आंसर को डिलीट करना, ठीक है। जैसे मैं रिमूव पर क्लिक करूंगा, देखो गायब तो हो गया, पर देखते हैं कि यहाँ पर देखिए अभी ये रहा, ठीक है। ये क्या हटता है या नहीं ये देख लेते हैं। तो हाँ जी, देख सकते हो आपका डिलीट हो चुका है। अब मतलब अगर मैं इसे क्लोज करके या रिफ्रेश करूँ या मैं तुरंत एडिट पर क्लिक करता तो ये ऑटोमेटिकली उतने ही आंसर लेकर के आता है, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ चुका कि कैसे हमने डिलीट आंसर किए हैं। अब हमें अपडेट करना है, ठीक है। तो अपडेट करने के लिए मैं क्या करता हूँ, आपको पता है कि मैंने लास्ट लेक्चर में आपको बताया था कि मैंने यहाँ पर एक कमेंट लिख दी थी नेक्स्ट लेक्चर कवर, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, ये जो मैंने एजेक्स यहाँ पर हिट की हुई है इसको मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और मैं यहाँ पर जो है पास कर देता हूँ, ठीक है, जिससे कि मतलब हमारा थोड़ा टाइम की बचत हो, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने एजेक्स को पास कर दिया है एंड then यहाँ पर हम कमेंट को हटा देते हैं। अब देखिए ये जो हमारी रिक्वेस्ट होने वाली है वो पोस्ट होने वाली है। देखिए अभी मैंने राउट तो वगैरह क्रिएट नहीं किया है, तो क्रिएट करना होगा बेसिकली, ठीक है। तो जिसका नेम मैं रखूंगा राउट का, मैं रखूंगा update qna, ठीक है। नेम मैं ये रखूंगा और फॉर्म डेटा में हम फॉर्म डेटा पास करेंगे, ठीक है। अब आप बोलोगे फॉर्म डेटा किसका, तो अभी हम यहाँ पर बता दें तो देखिए ये वाला जो एडिट क्वेश्चन है आंसर है वो सबमिट हो रहा है, ठीक है। तो हम यहाँ पर डॉलर this करके उसका सारा का सारा डेटा ले सकते हैं।
तो dollar this and then dot serialize कर लेंगे हम इसको। सीरियलाइज करके हमारे पास सारा का सारा डेटा आ जाएगा। तो मैंने बोला where form data equal to, और ये हमारे पास सारा का सारा डेटा आ चुका है। इसको मैंने फॉर्म डेटा नाम के वेरिएबल में पास कर दिया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर console dot log success equal to true कराया। अब मैं यहाँ पर क्या करा देता हूँ, लोकेशन डॉट रीलोड, ठीक है। मतलब जैसे ही अपडेट हो जाएगा तो आप क्या करो, लोकेशन डॉट रीलोड कर सकते हो, या फिर आप क्या कर सकते हो, ये जो आपका पॉपअप आता है इसे आप क्लोज कर सकते हो, ठीक है। तो कोई टेंशन वाली बात नहीं होगी, ठीक है। I hope आप अंडरस्टैंड हो पा रहे होंगे, ठीक है। एंड then हम यहाँ पर क्या करेंगे, ये तो अभी आपने तो ये काम तो कर दिया, ठीक है, पर अभी आपको ये राउटिंग क्रिएट करनी है, ठीक है। तो उसके लिए अब आप क्या करने वाले हो, यहाँ पर आ जाइए, पोस्ट राउट बनाने वाले हो। तो मैं नेम को यहाँ रख लेता हूँ फिलहाल में। अभी हमारा पोस्ट जो रिक्वेस्ट बनने वाली वो ये बनने वाली है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर चेंज कर लेता हूँ। मैं इसका नेम जो है update qna कर दिया है, मेथड भी update qna call होगा, और मैंने यहाँ पर ऐड की जगह मैंने कर दिया update qna and answer, ठीक है। या आप update qna जो भी है आपको लगता है वो आप कर लीजिए, ठीक है। तो ये मैंने जो है मेथड नेम मैंने को बनाना होगा बैक एंड में, ठीक है। अभी यहाँ पर कुछ कंडीशंस हैं जो कि आपको ध्यान रखनी है। तो देखिए फिलहाल में अभी मैं क्या करता हूँ, थोड़ा डिबग करके अभी आपको जो है दिखाता हूँ डेटा की क्या हो रहा है, ठीक है। तो update Q&A request dollar request dollar request and then यहाँ पर आप क्या कर रहे हो बेसिकली ये आया आपका, ठीक है। एंड then यहाँ पर आप क्या करोगे, रिटर्न रेस्पॉन्स करा लेता हूँ, ठीक है, एक मिनट, जिससे कि आपको पता चल जाए कि हो क्या रहा है, ठीक है, क्योंकि तभी आपको थोड़ा लॉजिक समझ में आएगा। तो मैंने यहाँ से क्या करता हूँ, डॉलर रिक्वेस्ट को सारी को कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ से मैं डायरेक्ट क्या करता हूँ, ऑल करके रिटर्न कर देता हूँ, ठीक है। अभी आपको थोड़ा अंडरस्टैंडिंग होगा कि मैं कर क्या रहा हूँ। तो यहाँ पर आपकी कुछ कंडीशंस बनने वाली हैं जिनको आपको ध्यान से देखना है। मैं इंस्पेक्ट कर लेता हूँ और मैं यहाँ पर भी जो है क्या करूँगा, सॉरी अपडेट Q&A dashboard में आकर के मैं यहाँ पर डायरेक्ट रीलोड नहीं करूँगा। अभी मैं यहाँ पर console.log करा देता हूँ डेटा को, ठीक है। थोड़ा हम डीबगिंग देख रहे हैं, मतलब किस तरीके से आप डीबग कर सकते हो कोड को, कि अगर कोई एरर वगैरह दिखती है डायरेक्ट आप काम कर देते हो, ठीक है। जैसे मैंने अपडेट पर क्लिक किया और मैंने यहाँ पर देखिए, अभी मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, इसको थोड़ा कैंसिल करते हैं। जैसे मैंने अपडेट क्वेश्चन एंड आंसर पर क्लिक किया तो देख सकते हो ये तो अनडिफाइंड अलर्ट मैसेज को हटा दीजिए, ठीक है, मतलब इग्नोर कर दीजिए फिलहाल में। अब देखिए ये गया आपके कंट्रोलर के पास डेटा, टोकन गया आपका, आंसर्स में क्या गया, आपकी आंसर आईडी गई और आपका आंसर गया। देख सकते हो यहाँ पर आपका जो आंसर 2 है, इसकी अगर आप आंसर आईडी देखोगे तो इसकी 5 है, ठीक है। तो इसके बेस पर आप इजीली अपडेट कर सकते हो। तो इसलिए मैंने वहां पर की पास करवाई थी जो कि आपने लास्ट लेक्चर में देखा होगा, ठीक है। एंड then जो आपका आंसर 3 है उसकी आईडी थी 6, तो इसके बेस पर आप की को गेट करोगे एंड then update कर पाओगे इजीली, ठीक है। एंड then यहाँ पर इस करेक्ट की वैल्यू देख पा रहे हो, आंसर 2 जा रही है जो कि आपको यहाँ पर पता है। अगर मैं लाइक यहाँ पर ये वाला सेलेक्ट करता, ठीक है। अभी यहाँ पर कुछ कंडीशन समझिए, देखिए मैंने यहाँ पर ये अपडेट किया, तो यहाँ पर देखोगे आंसर सॉरी is correct की वैल्यू होगी आंसर 3, ठीक है। अब लाइक मान के चलिए कुछ एक और कंडीशन बन सकती है, लाइक मैंने क्या किया कि आंसर 3 को रिमूव कर दिया और मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, देख सकते हैं गारंटी से वो रिमूव हो चुका है। यहाँ पर बोला आंसर डिलीटेड सक्सेसफुली, ठीक है। तो यहाँ पर परमानेंट डिलीट हो चुका है, ठीक है। अब मैं अपडेट क्वेश्चन एंड आंसर करता हूँ तो ये मिनिमम ऐड करने को बोलेगा, तो मैंने यहाँ पर बोल दिया सेकंड आंसर, ठीक है, मतलब इस तरीके से मैंने बोल दिया। अभी यहाँ पर मैं अपडेट करता हूँ, नहीं अपडेट होगा, लाइक मैंने सेकंड वाले को ही मैंने सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। ये मेरा नया आंसर है, ठीक है। अब जैसे मैं अपडेट पर क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ पर कुछ आपको की नहीं दिखाई देगी, ठीक है। देख पा रहे हो यहाँ पर आंसर्स में क्या है, आंसर्स में आपके वो डेटा है जो कि आपका ओल्ड डेटा है, ठीक है, मतलब आपके ओल्ड रह चुके हैं, ठीक है। अब न्यू आंसर्स में क्या है, ये सेकंड आंसर जो कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, सेकंड आंसर नाम की की आ रही है। तो इसमें ये क्यों आ रहा है सेकंड नाम का, हमने न्यू आंसर्स क्यों लिया हुआ है, क्योंकि इससे हमें पता चल जाएगा कि अगर न्यू आंसर अगर सेट होता है तो हमें क्या करना है, उसे सिंपल ऐड करना है। अगर यहाँ पर आंसर्स में वैल्यूज जाती हैं तो उन्हें हमें क्या करना है, अपडेट करना है, ठीक है। अभी यहाँ पर क्वेश्चन में तो आपको पता है कि जो भी आप यहाँ पर वैल्यू भेजोगे वो आपकी आ जाएगी, क्वेश्चन आईडी आपकी जा रही है, ठीक है। तो चलिए हमें बैकएंड पर लॉजिक सेटअप कर लेना है। तो अब हम यहाँ पर क्या करते हैं, मैं थोड़ा console.log को हटा देता हूँ, यहाँ पर रिलोड लगा देता हूँ और हम चलते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपको ट्राई कैच यूज कर लेना है। तो मैं ट्राई कैच थोड़ा ऊपर से कॉपी कर लेते हैं, लाइक यहाँ पर ये ट्राई कैच, तो मैंने ट्राई को कॉपी कर लिया, वो सॉरी कैच को कॉपी कर लिया है, ट्राई को मैं अपनी तरफ से लगा देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, कैच मैंने लगा दिया, ठीक है। कोई एरर वगैरह होगी तो ईजिली पता चल जाएगा। सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि मैं क्वेश्चन को अपडेट करूंगा, ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन भी आ रहा है, क्वेश्चन भी अपडेट कर सकता है यूजर। तो मैंने बोला क्वेश्चन कॉलन कॉलन, ठीक है, वेयर अब जो आईडी है मैं आईडी के बेस पर ही इसे अपडेट कर सकता हूँ। तो आपको पता है डॉलर रिक्वेस्ट से आपकी क्या आ रही है, क्वेश्चन आईडी, जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो कंसोल में क्वेश्चन आईडी आ रही है, उसके बेस पर मैंने उसे फाइंड करा, ठीक है। और मैं यहाँ पर उसे क्या करूंगा, अपडेट करूंगा, ठीक है, अपडेट एंड then यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक एरे पास कर देंगे। एरे में लाइक यहाँ पर आप क्या करोगे, सबसे पहले आप यहाँ पर उसकी वैल्यू पास मतलब की पास करोगे कि आपके डेटाबेस में है क्वेश्चन, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो क्वेश्चन नाम की कहाँ गई ये रही, ठीक है। तो क्वेश्चंस में आपको मिल जाएगी देखने को कि क्वेश्चन नाम की की है, तो हम उसका यूज करेंगे। तो क्वेश्चन इक्वल टू, अब आपको पता है कि आपके वहां से रिक्वेस्ट में क्या डेटा आ रहा है, क्वेश्चन आ रहा है, ठीक है। लाइक यहाँ पर देख पा रहे हो क्वेश्चन आ रहा है, जो भी अपडेटेड मतलब इसमें स्ट्रिंग होगी वो आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो ये तो आपने कर दिया क्वेश्चन को अपडेट। अभी तो आपने क्वेश्चन को अपडेट किया, अभी आपके पास क्या है, अभी आपको दो चीजों को हैंडल करना है, आंसर्स को और न्यू आंसर्स को, ठीक है, क्योंकि आपके पास ये दोनों कंडीशंस हो सकते हैं। तो अब मैंने यहाँ पर बोला इफ यहाँ पर अब चेक करेंगे हम इस सेट, इस सेट का काफ़ी अच्छा रोल है यहाँ पर। देखिए इस सेट में हम चेक कर पाएंगे कि क्या ये वैल्यू सेट है या नहीं। तो मैं चेक करूंगा इस सेट में आंसर सेट है या नहीं। आंसर्स नाम की जो की है, सॉरी रिक्वेस्ट में हमने चेक किया कि अगर आंसर सेट है, ठीक है, तो उस केस में हम क्या करा रहे हैं, देखिए बेसिकली आपको पता है कि दोनों चीजें आ रही हैं तो दोनों को हम यहाँ पर कराएंगे बेसिकली, ठीक है। अभी पहले हम ओल्ड आंसर्स को लेकर के चल रहे हैं कि अगर ओल्ड आंसर्स मिलते हैं तो उस केस में क्या होगा। सबसे पहले तो हम एक फॉर ईच लूप लगाएंगे। फॉर ईच लूप लगाने के बाद हम बोलेंगे कि भाई जो आंसर्स हैं उनको निकालो, ठीक है। तो ऐस करके डॉलर आंसर निकाल लिया हमने, ठीक है। कोई सॉरी इस तरीके से नहीं निकालेंगे हम इनको। यहाँ पर आपको पता है कि न्यू आंसर में तो आपका सिंपल स्ट्रिंग में डेटा आ रहा है, ठीक है, पर जो आंसर्स नाम की है उसमें क्या आ रही है आपकी की एंड वैल्यू का पेयर, जिसमें क्या है की में क्या है आपकी आंसर की आईडी है, तो हमें उस आंसर आईडी को गेट करना है, तभी तो हम उसके बेस पर अपडेट कर पाएंगे, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर बोला डॉलर एस की, ठीक है, और मैंने यहाँ पर एरो बनाई एंड then उसके अंदर जो वैल्यू है उसको मेरे को निकाल के दे दो, ठीक है। अब मैं गाइस सिंपल है, मेरे पास अब एक पूरी पावरफुल ताकत आ चुकी है। सबसे पहले मैं क्या करूंगा, आंसर को बोलूंगा कि आंसर कॉलन कॉलन वेयर करो, मतलब वेयर क्या करो कि आईडी के द्वारा फाइंड करो। आईडी क्या आ रही है हमारी की के अंदर, ठीक है, आपको पता है कि 5 6 7 जो भी होगी वो आपकी आती जाएगी, उसने ये फाइंड करा, ठीक है। अभी यहाँ पर हम क्या करेंगे, सिंपल उसे अपडेट करेंगे, अपडेट एंड then आप जो है यहाँ पर एक एरे पास करोगे। अपडेट में क्या कर रहे हो बेसिकली आंसर्स में आपको क्या क्या अपडेट करना है। सबसे पहले तो आपको क्वेश्चन आईडी अपडेट करनी होगी, ठीक है। तो क्वेश्चन आईडी तो अपडेट करने की जरूरत है नहीं फिलहाल में, अगर आपको नीड लगती है तो आप अपडेट कर सकते हो, ठीक है। क्वेश्चन आईडी अगर आप अपडेट करना चाहते हो तो आप अपडेट कर सकते हो, क्योंकि आपको पता है क्वेश्चन आईडी भी आपको मिल ही रही है, तो वो कहाँ से मिल रही है आपको पता ही है क्वेश्चन आईडी, ठीक है। तो इस तरीके से भी आप इसे लगा सकते हो, हालांकि करने की तो कोई जरूरत नहीं है, पर ऐसा कर सकते हो, ठीक है, आपको जैसा अच्छा लगे। एंड then answer जो आ रहा है, अब जो है आंसर आ रहा है, ठीक है। अब जो आंसर आ रहा है वो आ रहा है आपके वैल्यू के अंदर, ठीक है, की एंड वैल्यू आपके पास दोनों आ रही हैं। तो अब हमने बोला कि जो वैल्यू के अंदर आंसर है वो आप अपडेट कर दो, क्योंकि यूजर जो है यहाँ पर अपने फ्रंट एंड साइड से चेंज करेगा, ठीक है, मतलब यहाँ पर जो है चेंज करेगा, ठीक है, जो भी उसको अच्छा लगेगा। तो यहाँ पर अब हम क्या करने वाले हैं, is correct भी हमें चेक करना है कि भाई is correct की वैल्यू हमें यहाँ पर क्या देनी है, लाइक यहाँ पर जो है is correct ये रहा, ठीक है। अब is correct को तो आपको पता है कि यहाँ पर मैं 0 या 1 सेव करा सकता हूँ, ठीक है। अभी यहाँ पर देखोगे गाइस कि आपने जो फ्रंट एंड पर किया था, अभी यहाँ पर देखो कि इस करेक्ट में क्या आता है, लाइक न्यू आंसर को मैंने सेलेक्ट किया तो न्यू आंसर की वैल्यू आई, ठीक है। अगर मैं किसी ओल्ड आंसर को सिलेक्ट करता तो उसकी वैल्यू आती, ठीक है, सिंपल है। लाइक मैं यहाँ पर अगेन करके दिखा देता हूँ, मैं एक ऐड आंसर करता हूँ, ये तो मेरा न्यू आंसर रहेगा, ठीक है, फलाना ठिकाना जो भी है न्यू आंसर, ठीक है, समथिंग। एंड then मैं यहाँ पर जैसे ही अपडेट करता हूँ, ठीक है, तो अभी क्या बोलता है, अभी तो बेसिकली console.log नहीं लगा रखा है, हालांकि अब मैं दोबारा चेंजेस करूँ फिर मैं दिखाऊँ तो ऐसा अच्छा भी नहीं लग रहा है, ठीक है। मैं क्या करता हूँ, सिंपल मैं आपको बता देता हूँ कि क्या होगा जब हम इसे is correct like मैंने इसे सेलेक्ट किया तो ये इसकी वैल्यू ले लेगा, और मैंने जब इसे सेलेक्ट किया तो ये इसकी वैल्यू ले लेगा, ठीक है। तो हम यहाँ पर चेक लगाएंगे अपने इस फॉर लूप ईच लूप के अंदर। तो मैंने बोला डॉलर is correct नाम का हमने क्या किया, एक वेरिएबल बनाया जिसको स्टार्टिंग में हम रख देंगे 0, ठीक है। और अब हम यहाँ पर एक चेक लगाने वाले हैं डॉलर if dollar request, ठीक है। डॉलर रिक्वेस्ट में जो is correct है, is correct correct अगर इक्वल इक्वल होता है डॉलर वैल्यू से, मतलब उसकी वैल्यू, मतलब जो आपका आंसर आ रहा है उससे मैच कर जाता है, तो हम उस केस में क्या कर रहे हैं, बेसिकली इस करेक्ट को कर देंगे 1, ठीक है। आपको बस इतना सा काम करना था और कुछ नहीं करना। और अब आप क्या करोगे, ये जो इस करेक्ट की वैल्यू है वो आप सिंपल यहाँ पर अपडेट कर दोगे, ठीक है। मतलब यहाँ पर 0 या 1 जो भी होगा वो यहाँ पर अपडेट हो जाएगा, ठीक है। तो ये तो बेसिकली हमने एक केस को हैंडल कर लिया। अब आपके new question sorry new answers आ सकते हैं, तो उसके लिए अब आपको करना है क्या है, मैं सिंपल इसको कॉपी कर रहा हूँ। तो मैं यहाँ पर थोड़ा कमेंट लिख देता हूँ, ओल्ड आंसर्स अपडेट, ठीक है, एंड then new answers आते हैं तो उनको हमें क्या करना है, ऐड, ठीक है। तो मैं यहाँ पर एक और न्यू कमेंट बना देता हूँ, न्यू आंसर्स एडेड, ठीक है। अब ऐसा भी हो सकता है कि आपके ओल्ड आंसर को या आप अपडेट करके चेंज, मतलब अपडेट उन्हीं को कर रहे हो, ठीक है, मतलब कोई नया आंसर ऐड नहीं कर रहे हो, तो उस केस में ये वाली if condition चलेगी नहीं, ठीक है। या आपने सारे ओल्ड्स को रिमूव कर दिया और न्यू ऐड कर दिए, तो सारे ओल्ड्स को रिमूव कर दोगे तो ये वाली कंडीशन नहीं चलेगी, आपकी नीचे वाली चलेगी, क्योंकि आपने न्यू आंसर्स ऐड किए होंगे, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, जो की का नेम रखा हुआ है वो हमने रखा हुआ है न्यू आंसर्स, ठीक है। एक बार हम चेक कर लेते हैं अपने व्यू के अंदर कि यही नेम है या नहीं, तो न्यू आंसर्स यही है, ठीक है, देख सकते हो यहाँ पर। तो यहाँ पर न्यू आंसर्स में से देख सकते हो कि मैं यहाँ पर गाइस क्या कर रहा हूँ, एक एक करके डेटा लेता जा रहा हूँ। मैंने यहाँ पर बोल दिया एज डॉलर आंसर, क्योंकि अब हमें की एंड वैल्यू की तो जरूरत है ही नहीं। अभी यहाँ पर भी मेरा सेम फॉर्मूला लगने वाला है कि डॉलर रिक्वेस्ट के अंदर जो is correct की वैल्यू होगी, क्या पता वो इसकी हो, ठीक है। तो उसके लिए हम यहाँ पर आंसर चेक कर लेते हैं, और अगर is correct 1 हो जाएगा अगर उसकी वैल्यू इससे मैच करती है, ठीक है। एंड then हम यहाँ पर अपडेट नहीं कराने वाले हैं, हम सिंपल क्या कराने वाले हैं, आंसर को क्रिएट, ठीक है। लाइक यहाँ पर अभी आप देखोगे आंसर, ठीक है, आंसर। अब देखिए यहाँ पर हम क्या कराने वाले हैं, बेसिकली क्रिएट। तो हम यहाँ पर बोलेंगे कॉलन कॉलन इंसर्ट। अब इंसर्ट के अंदर हम यहाँ पर एक एरे पास करेंगे। इंसर्ट के अंदर सबसे पहले तो आपका होगा क्वेश्चन आईडी, तो यहाँ पर हम इसी को कॉपी कर लेते हैं। तो इसी को हम यहाँ पर कॉपी करके यहाँ पर डाल देते हैं। एंड then मैंने यहाँ पर बोला क्वेश्चन आईडी, जो कि आपके पता ही है कि आपकी डॉलर रिक्वेस्ट से आ ही रही है। आंसर में क्या आने वाला है, ये जो आपका फॉर ईच लूप का जो आंसर है वो आपने यहाँ पर डाल दिया, ठीक है। इस करेक्ट में आपको पता है कि 0 होगा, अगर उससे मैच करता है तो 1 हो जाएगा, वरना कोई दिक्कत वाली बात है ही नहीं, ठीक है। अब यहाँ से हम मैसेज जो है रिटर्न कर देते हैं कि सारा काम होने के बाद, तो हम यहाँ पर बोलते हैं मैसेज में कि Q&A updated successfully, ठीक है, सक्सेसफुली। एंड then यहाँ से हम ट्रू देंगे इसका जो सक्सेस है, ठीक है, क्योंकि अब आपका जो है प्रॉपर अपडेट हो चुका है। एंड then अब हमको कुछ नहीं करना, बस अब हमें टेस्टिंग करनी है, ठीक है। तो एक बार हम ऑप्टिमाइज कर लेते हैं एंड then checking करने वाले हैं हम यहाँ पर। तो अब मैं थोड़ा हटा देता हूँ इस कंसोल को। अब हम सबसे पहले तो हम सेकंड वाले की टेस्टिंग करेंगे, क्योंकि मैंने यहाँ पर एक तो मैंने मतलब मैंने दो तो रिमूव कर दिए थे पर ऐड कोई नहीं किया था, ठीक है। अभी मैं अपडेट करने की कोशिश करूंगा तो ये बोलेगा मिनिमम 2, तो लाइक मैंने यहाँ पर बोला इसको मैं अपडेट करके मैं कर देता हूँ इसका 1, ठीक है। मैं बोल देता हूँ इसका सेकंड क्वेश्चन जो भी है क्वेश्चन चेंजमेंट, ठीक है, चेंजमेंट। एंड then मैंने यहाँ पर बोला आंसर 2 होगा मेरा, जो कि न्यू है, ठीक है। और मैंने जैसे इसे अपडेट किया तो देख सकते हो गाइस मैंने यहाँ पर इसे अपडेट कर दिया है। और यहाँ पर क्या है कि इसका फर्स्ट वाला सिलेक्टेड था, जैसा कि आप देख पा रहे हो, क्योंकि हमने ऑलरेडी सिलेक्ट किया था। लाइक मैं इसे 2 वाले को सिलेक्ट करता हूँ तो अब अपडेट हो जाना चाहिए। तो यहाँ पर देख सकते हो कि आपका क्वेश्चन अपडेट हो चुका है। एंड then यहाँ पर अभी आप देखोगे तो आपके यहाँ पर ये सिलेक्टेड हो चुका है, क्योंकि ये हमने करेक्ट देखा था। लाइक मैं अगर सी आंसर्स करता हूँ तो यहाँ पर देख पा रहे हो यही करेक्ट था, ठीक है, और ये अपडेट भी हो चुका है। अब देखिए यहाँ पर अभी मैं क्या करता हूँ, इन दोनों को रिमूव कर देता हूँ, ठीक है, मतलब मेरे जो है आंसर्स रिमूव हो चुके हैं परमानेंट, ठीक है। अब मैं यहाँ पर ऐड आंसर करता हूँ, नहीं अपडेट मतलब नहीं ऐड करने देगा, तो मैंने यहाँ पर लिख दिया न्यू आंसर 1, ठीक है। एंड then मैंने यहाँ पर जो है एक और ऐड कर लिया न्यू आंसर 2, और मैं यहाँ से अपडेट करने की कोशिश करूंगा, नहीं कर सकता जब तक मैं कोई चेक नहीं कर लेता, ठीक है। मैंने ये किया तो अब यहाँ पर देख पा रहे हो कि गाइज ये अपडेट हो चुका है, ठीक है। अब लाइक मैं एक फर्स्ट वाले को करके देख लेता हूँ, मैं चाहता हूँ इसमें एक और ऐड कर देता हूँ। लाइक मैंने इसमें बोल दिया फोर्थ आंसर, ठीक है, फोर्थ आंसर, और जिसमें मैं क्या करता हूँ इसको सिलेक्ट कर देता हूँ, बाकियों को अनसेलेक्ट कर देता हूँ, ठीक है। अपडेट किया तो यहाँ पर देखिएगा गाइस तो आपका यही अपडेटेड है, मतलब यही is correct था, ठीक है। लाइक अगर मैं सी आंसर्स में भी देखूंगा तो ये आपका यस था, ठीक है। तो इस तरीके से आपने देखा कि कैसे हमने यहाँ पर अपडेट किए क्वेश्चंस, एंड नेक्स्ट लेक्चर में जरूर देखिएगा कि कैसे हम इसे डिलीट करने वाले हैं, ठीक है।